Welcome to VT art classes. आज हम बनाने जा रहे हैं इस बॉक्स से एक सुंदर सा डेकोरेटिव jewellery box. तो सबसे पहले हम इसको एक गीले कपड़े से साफ़ कर लेंगे और उसके कपड़े से साफ़ करने के बाद हम इसके ऊपर जेसो अप्लाई करेंगे और इसके सारे एजेस और कॉर्नर्स जो भी हैं उसको अच्छी तरीके से हम जेसो अप्लाई करेंगे। और अगर आपके पास जेसो ना हो तो आप उसके ऊपर वाइट acrylic कलर या वाइट पेंट भी कर सकते हैं। जेसो अप्लाई करने के बाद में हम इसके ऊपर ब्लैक पेंट से कलर करेंगे। मैंने acrylic कलर ले लिया है और इससे मैं इसको अच्छी तरह से सारा अंदर और बाहर से ब्लैक कलर अप्लाई कर दूंगी। इससे इसकी जो भी हल्का फुल्का, क्योंकि बॉक्स बहुत पुराना है तो जो भी इसमें रस्ट या कुछ ऐसा दाग धब्बे लगे हैं वो सब कवर हो जाएंगे। मैंने ब्लैक कलर अप्लाई किया, आपकी पसंद का जो भी कलर हो आप उसको अपना बेस बना सकते हैं। ब्लैक कलर की दो कोटिंग करने के बाद जब वो सूख जाएं तो हम उसके ऊपर अपनी मनपसंद पैटर्न ड्रॉ कर लेंगे। तो मैंने ये फ्लेमिंगो का पैटर्न बनाया है क्योंकि मैं इसको अपनी बेटी को देने वाली हूँ और उसे फ्लेमिंगोज़ बहुत पसंद हैं। आप अपनी चॉइस का डिज़ाइन बना सकते हैं। और मैंने ब्लैक बेस लिया है तो मैंने इसलिए इसके लिए ग्लास मार्कर का इस्तेमाल किया है जो कि आसानी से हमें दिखेगा। और अब मैं फ्लेमिंगो के ऊपर पिंक कलर अप्लाई करूंगी जिसको मैंने वाइट और रेड की हेल्प से बनाया है। लाल रंग की बहुत कम क्वांटिटी ली है और वाइट हमने ज़्यादा इस्तेमाल किया है। और उसके बाद में हम इसे शेड देते जाएंगे और इस तरह से हम इसको पूरा अपने डिज़ाइन को अपने मनपसंद रंगों से भरेंगे।
फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो चैनल को ज़रूर subscribe करें और वीडियो को like एंड share भी करें। तो ये जो मैं इसमें इस्तेमाल कर रही हूँ ये acrylic कलर कर रही हूँ और मैं इसमें बहुत कम पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ, बहुत ही ज़्यादा कम पानी, बिल्कुल भी मतलब डायरेक्ट मैं ऑलमोस्ट कलर ही अप्लाई इसमें कर रही हूँ। और ये हमने इसमें डार्क शेडिंग्स अब देना शुरू कर दिया है। और जहाँ पे आपका एक्स्ट्रा निकल गया है तो आप उसको बेस कलर को अप्लाई कर दीजिए। जैसे मेरा बेस कलर ब्लैक है तो अगर थोड़ा कलर बाहर निकल गया हो तो हम उसको बेस कवर को अप्लाई करके उसको कवर अप कर सकते हैं। अब इसकी हम लेग्स कर लेंगे, क्योंकि फ्लेमिंगो की लेग्स थोड़ा बड़ी होती हैं तो उसमें तो स्पेस था नहीं, तो मैंने इनको निचली तरफ को दिखा दिया है। तो ये भी अपने में एक खूबसूरत सा पैटर्न, यूनिक सा पैटर्न निकल के आ गया है। अगर आप बच्चों के लिए तैयार कर रहे हैं बॉक्स तो बच्चों वाले पैटर्न बना लीजिए, और बड़ों के लिए बना रहे हैं तो उनके अकॉर्डिंग पैटर्न बना लीजिए। तो मैं अपनी बेटी के लिए बना रही हूँ तो मैंने इसमें ये फ्लेमिंगो उसकी पसंद का बना दिया है। आप इसमें फ्लावर्स भी बना सकते हो, फ़िश भी बना सकते हो, या जो भी आपकी कन्वीनियंस का पैटर्न हो वो आप इसमें बना सकते हो। आप इसमें इनफैक्ट डूडलिंग भी कर सकते हो, लेकिन उसके लिए बहुत ही फाइन ब्रश आपको चाहिए होगा। लॉकडाउन में ऐसे ही आप भी कोई आपके घर में पुरानी चीज़ पड़ी है तो उसका रीयूज़ आप कर सकते हो, उसका DIY बना सकते हो। अब हम फ्लावर्स भी पेंट कर लेंगे, क्योंकि हमारा बेस डार्क है तो हम कोशिश करेंगे लाइट कलर्स के फ्लावर बनाएं, जिससे कि वो एकदम क्लियरली हमें नज़र आएंगे और सुंदर लगेंगे। डार्क बेस पे अगर हम डार्क ही फ्लावर बनाते हैं तो वो इतने क्लियरली नज़र नहीं आते। बेस हमारा डार्क है तो हम कोशिश करेंगे हल्के रंगों के फ्लावर बनाएं।
इस तरह से हम दूसरे फ्लावर भी कंप्लीट कर लेंगे। और जो मैं इसमें पत्तियों में ग्रीन अप्लाई करूँगी, वो भी मैं कोशिश करूँगी कि ग्रीन में वाइट मिक्स करके करूँ, जिससे कि वो भी हल्का हरा रहे। देखिए मैंने ग्रीन में वाइट मिक्स कर लिया। अब मैं इसकी लीव्स बनाऊँगी। तो बहुत ही लाइट ग्रीन कलर की लीव्स बन जाएँगी। तो ये हमारा बॉक्स ऑलमोस्ट रेडी होने वाला है और कुछ एरियाज जो हमको हाईलाइट करने हैं तो हम उसके अपोजिट कलर से उसको हाईलाइट कर देंगे। और अब जो उसकी बॉक्स की साइड्स बची हैं तो ये बचा हुआ जो कलर है उससे हम इसको कोई भी अपना मनपसंद का डिज़ाइन बना लेंगे। तो यहाँ तो मैं ये ज़िगज़ैग लाइंस बना रही हूँ, आप इस पर कुछ भी बना सकते हैं, चाहे लाइंस ब्रेक करके डैश डैश वाला डिज़ाइन कर लीजिए, या पोल्का डॉट्स बना लीजिए, या छोटे-छोटे कोई फ्लावर्स या छोटी-छोटी बर्ड्स भी हम पेंट कर सकते हैं फ्री हैंड। तो ये इसकी एक साइड कर ली। इसी तरह हम इसकी जो दूसरी बची हुई साइड्स हैं उनको भी ऐसे ही सेम पैटर्न से बना लेंगे। और हमारी छोटी सी एफर्ट से एक घर में यूज़लेस पड़ी हुई चीज़ भी सुंदर बन जाती है और वो हमारे काम के लायक बन जाती है। तो देखिए, एक बहुत पुराना टिन का डिब्बा जो हमारे घर में कहीं पड़ा हुआ था, फेंकने की कंडीशन में था, उसको पेंट करके एक नया लुक हमने दे दिया है। तो इस तरह आप भी घर में पुरानी पड़ी हुई चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं।